आज हम बात करेंगे जो मुंसिपल कमिटी में मीटिंग हुई थी जो की टाउन प्लानिंग और इप्रोमेंट के लिए ये मीटिंग हुई थी जहां पर हाली में आपने एक इंट्रिव्यू भी देखा होगा जो अजीज उर्रहान जी से इंट्रिव्यू लिया गया था उन्होंने कुछ खुलासे के उन्हेंने कुछ बात बताए तो उसी के बारे में चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ महुद है श्रे इमती सुनीता चाबरा जो की एंटी करॉप्शन और क्राइम प्रिवेंशन के नैशनल वोमन चैर्मेन तो आए चलिए उनसे बात करते हैं नमश्कार में इस बारे में बताईए आप जो कल मीटिंग हुई थी उसमें अजीज उर्रह्मान जी ने एक न्यूज सैनल को एक स्टेटमेंट दिया था तो उनका जो एजन्डा था जैसे कि दूसरा एजन्डा इलेट वाथा अजीज उर्रहमान ने जो इंटर्व्यू अपना दिया था पर्टिकुलर ने किसी एक परसंड के लिए दिया था जो की जिनका नाम सुधी प्राइश शर्मा है मैं ये पूछना इन से चारी हूँ कि सुधी प्राइश शर्मा को अकेले ही टार्गेट क्यों किया जा रहे है अगर वो मुंसिपल काउंसल है तो काउंसलर है तो उनको मुझे लगता है कि उनको आईलेंड के डेवलेप्मेंट के बारे में बात करना चाहिए हाली में आप देखे करोना के बाद में लोगों के पास काम नहीं है और हमारे अंडमान में दो साल ड़ह साल के बाद में दुबारा सा ये काउंसल बना हुआ है मुनसिपल का इस वक्त लोगों के पास काम नहीं है हर चीज की दिक्कत है पानी बिजली इन सारी समस्याओं से हट करके ये सिर्फ अपने परसनल मुझे ऐसा लगता है या मैं जंता को ये बताना चाहरी हूँ कि पर्टिकुलर अगर किसी एक ही परसनल को हर तरीके से बोला जाए तो मुझे लगता है कि उनका कुछ परसनल अपना एंटरेस्ट है वरना एक ही इनसान के उपर में बार-बार ये बात नहीं किया जा रहा है और एक वाइस टीर परसन होने के नाते उसकी काफी जिम्मेदारियां है कि अभी इस वक्त उनका वार्ड में आज तक उन्होंने किया किया लोगों को ये बताईए कि आपने लोगों के लिए किया किया अगर आपने करोना के टाइम पे काम भी किया है तो अब जब उनके पास में इतना समय है काम करने के लिए इतने सारी फैसिलिटी दी गी है उन्होंने उस टाइम पे सिर्फ सुधी प्राइश शर्मा पे ही टार्गेट करके उन पे बात करना शुरू किया जहां तक वाइलेशन की बात रही है वाइलेशन अंडमान की अंदर में मेरे हिसाब से मैं मतलब आंकड़े के साथ बता रही 820 केसिस हैं जो वाइलेशन के हैं वाइलेशन बिल्डिंग के हैं मैं अजीज रह्मान से पूछना चारी हूँ क्या ये आकड़ा सही है आपको मैं ये बताना चारी हूँ कि 2012 तक का मेरे पास आप अपने कैमरेमेन को बता सकते हैं ये 2012 तक का मेरे पास ये सारा वाइलेशन पूरे statement है आप इसमें से किसे भी एक paper को निकाल के देख लीजिए मैं आपको बता रही हूँ इसमें सारे violations है तो इतना violations वाली building को छोड़ करके आप एक आदमी की violation वाली building अगर इनका violation है अगर इनके प्लान पे कोई problem है प्लान तो इनका है लेकिन अगर अप approval हुआ है तो जिस तरीके से हुआ है तो वो आप पहले पता कीजिए violation अगर हुआ है तो आप एक बंदे के लिए छोड़ करके आप सब के लिए बात कीजिए तो मैं जैसे कि आप कह रही है कि इतने सारे जो उन्होंने बता है इतने सारे फाइल से जो की आप इसमें से देख लीजे जी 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 ज़रूर तो जैसे कि मैं यह कह रहा हूँ कि अगर इतने सारे जो वाइलेशन में हैं तो सिर्फ सुधी प्राइश्रमाजी को क्यों टार्गेट गिया जैसे कि उन्हें ने कल कहा जैसे कि जो भी इनका पाली का पैलेस वगेरा हो गया है जो उनका बिल्डिंग बन रहा है जैसे कि उन्होंने ये इसके लिए बोला तो जो कि आज़ेंड अज़ेंडा नमबर त्री है इनका डिटेल ओफ वाइलेटेड विल्डिंग्स इन दा मुंसिपल लिमिट तो इस बारे में अब क्या गया है देखें सर वाइलेशन के लिए जो जहां तक की बात रही है मैं यही कहना चाहरी हूं कि अजीजुल रह्मान जिस इलाके का कांसल तो मैं यह बात जानती हूं ना तो उस जमीन का पटा है ना कोई टाउन प्लान है ना किसी किसी चीज की उसकी परमिशन नहीं है उसके बाद भी बिल्डिंग बनिया है और अजीजुल रह्मान का घर भी खुद उसी वार्ड में छे नंबर फुंगी चों में है क्या उनका उनका बिल्डिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है वो वालेशन नहीं किये है उनका कोई प्लान लिया है मुनिसिपल से उन्होंने कोई प्लान पास किया है तो अब फिर बात कीजिए देखिए अगर आप किसी को एक उंगली उठाते है ना तो तीन अपने पास भी आती है त तो मैं कहना चारियों कि इस वक्त जो है हमारा मिलकर काम करने का, लोगों की हल्प करने की इतने सारी समस्या है, उन पे ध्यान देने के, ना कि वो अपना पर्सनल गरेज सिर्फ एक ही बंदे से निकाले. अगर उसे कोई प्रॉब्लम है तो आप पर्सनल बात कीजिए, आप लोगों को अंडरमान के लोगों को जनता को बेवकुफ मत बनाईए, मेरा ये कहना है कि लोगों को भटकाईए मत, आपने क्या किया, आज देखिए फूंगी चौंग जैसे एरिया में, मैं फूंगी चौं में आपने क्या काम कर लिया है, कौन सा वालेशन फूंगी चौंग के अगर इतना ही आप इमानदार और इतना ही अपने आपको अच्छा काउंसलर बताते हैं, तो आप क्यों नहीं फूंगी चौं को रेगूलाइस किया गया, इतने सालों से क्यों नहीं किया गया, उनका प जनता अगर किसी को चुनती है, तो किसी वज़ा से चुनती है, कि वो हमारे लिए कुछ करेंगे, मुझे एक काम बताइए, मुझे एक काम गिना दीजिए, कि वो जनता के लिए किया है, फूंगी चौं में किसी के लिए काम किया है, फूंगी चौं में आज के डेट पे इतने सारे बच्चे, इतने सारे यंग, यूद सब नशा खो, सब नशा करते हैं, अब जो नशा करते हैं, उनके लिए आपने क्या किया, या तो आप एक नशा मुक्ति केंदर खोल दीजे, वो सबसे बड़ा दानपुर्ण का काम हो जाएगा, अजीज रह्मान के लिए, तो वो काम करिये, ताकि कुछ टूरिजम कीजिए, यहां कुछ तो करो, आप बहुत पहले से जैसे कह रहे हैं, या पुंगीचाओं में रहते हैं, तो आपने देखा है, तो ऐसा क्या हुआ जो लोग उनके उपर वहरोसागर के उनको जीता है, सर देखिए, इलेक्शन का टाइम ऐ कैसे लाया जाता है, वो सारी टेक्नीक हर किसी को पता है, तो यह जो है, अगर देखा जाए, तो यह टेक्नीक से ही जीता है, यह मैं कह सकती हूँ, यह मेरा अपना परसनल ओपिनियन है, जैसे कि वहां के लोग खुश नहीं है, यह करके भी नहीं, ना इनकी को आप मुझे चाहूं एक टेंपल का एरिया होता है, ठीक है, और वहां उस मंदिर कमेटी का पूरे हमारे यहां बोमीज बुद्धिस्ट एक मिशन होता है, उस मिशन में मैं अपने कमेटी की वोईस चेर्मेन हूं, हमारे बोमीज बुद्धिस्ट मिशन की, ठीक है, तो मुझे यह बात, कि पिछले दस साल से भी कियों ये बात अजीज रह्मान को बहुत अच्छी तरीके से पता है क्योंकि हर मंदिर के मिटिंग पे भी उसे बुला गया लेकिन उन्होंने अपने सामने सिर्फ अपना काउंसलर पोस्ट को ना बरकरार रखने के लिए उन्होंने लोगों को ये कह किया जाता है देखिए अभी लास्ट टाइम में इनका एक कुछ केस निकला था अजीज रह्मान का तो बातें इतनी हो रही है तो लोगों ने इस बात पर जब बात उठाई तो वो बातें अपनी हाप से बंद हो गए क्योंकि इनका जो हर काम है जो जितने भी वहां के यू बताया नहीं जाता या कोई पैचान है क्योंकि मैं इसे बहुत पर्सनली इंटरली जानती हूँ इसलिए मैं यह दावे के साथ कहती हूँ कि वहां जितने भी इनलीगल एक्टिविटीज होते हैं उसमें अजीज रह्मान का कहीं न कहीं हाथ है तो मैं आपका क्या कहना मतलब जैसे कि आपने कहा कि आपको परसनली टर्गेट यह अब वो जो है हमारे जो कॉंसलर है शुरी शुरी शुदीपराई शर्मा जी उनको पर टर्गेट किया जा रहे तो इसके बीचे क्या वज़े हो सकती है सर देखे वजह जो भी हो देखे यह उनका परसनल मेटर इसमें मैं यह नहीं कह सकती हुप को उनका परसनल टर्गेट क्या है किस पे किया जाते है देखे अजीज रह्मान एक ऐसा परसन है मैं आम अंडवान के जनता को बताना चाहरी हूँ कि वो उनका ये मैं नहीं कह रही हूँ ये आपका मैं आपको प्रूफ के साथ बोल रही हूँ ऐसा नहीं है कि मैं अपने बोली बात बोल रही हूँ या मुझसे रिरेटेड बाते मैं आपको बता रही हूँ देखे ये जो है CID के रिपोर्ट है आप देख सकते हैं आपको चैनल को बता सकते हैं आप इनको जूम करके बताएए ये CID का रिपोर्ट है ये मैं नहीं कह रही हूँ केमरा में से दर्कास करूंगा कि इस चीज को जूम किया जाए जब मैं बताइए देखिए सर यह CID का रिपोर्ट है इसमें बहुत क्लियरली कह रहा है एक तो सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहरी हूं कि इसमें इन्होंने लिखा है यह P42 का है अंडमान का बट जहां तक मैं कहते हूं यह P42 में आता ही नहीं है इसका लोकल सेटिफिकेट का इंक्वारी किया जाए कि यह P42 का कैसे बता रहा है क्योंकि इसमें आपका CID के रिपोर्ट में सीधे सीधे बता रहा है यह आया है बिहार से कितने दिन पुरानी मतलब कब आपने ये रिपोर्ट ने कहा लिए ये रिपोर्ट मेरे पास इनिया पहले सिंगी ऑगाhst लिए ते we've कि यह रिपोर्ट तो गलत नही नहीं हो सकता आगे पिछे समय का आगे पिछे हो सकता है आप इस रिपोर्ट में यह दिखा है कि इनओन बहुत सारी चीजें की हैं, जो कि इन लिगल एक्टिविटीज की हैं, ये उनका केस का डीटेल, इसमें मैं नहीं कह रही हूँ, रिपोर्ट पे लिख रहा है, ये आपको CID के रिपोर्ट पे लिख रहा हूँ, जी जी, CID रिपोर्ट बताया जा रहा है क्यों क्रिमिल आप देखिए इसमें जितने केसिस हैं, इसमें आप केसिस देख लीजेगा, ये सारे केसिस जो हैं, इनके नाम पे हैं, अजी देखिए, दस केसिस हैं इनके उपर में, ये सारे क्रिमिनल केसिस हैं, अभी भी चल रहे हैं, हाँ जी, ये केसिस चल रहे हैं, ये केसिस चलने क मुझे जहां तक जानकारी है कि काफी लोगों को ये बात नहीं पता है अच्छा दूसरी बात मैं ये कहना चाहरी हूं ये वालेशन के बाद जो कर रहा है अब सबसे बड़ा वालेशन यहां पर कितने सारी बीडिंगें हैं आप बताएए होटेल्स के बाद कर रहे हैं सुधी करवाई की और सबसे बड़ा वालेशन जो है आएम एक सी फ्लाट यह जो है मिस्टर अली का है मौमद अली मौमद अली का है जो फिलहाल अभी आप लोगों ने भी ये शायद सुना होगा कि एक मर्टर कैसे अभी से बच्चे को मार डाला एक्स्टॉशन दौराय आज इवन कारवास में बेचा दौराय आज इवन कारवास में है 28 साल के उसकी सजा भी हुई है यह फर्स टाइम अंडमान के ऐसे किसी पॉसन ने ये काम किया बड़ी शरमनाग बात है इस पूरे अंडमान को उसने शरमसार कर लिए ऐसे ऐसे क्रिमिनल के साथ में अजिजलरहमान का ल का ओनर का नाम यह भी मैंनी निकाली हूं इसके ओनर का नाम देखिएगा आई-मर्स ट्राइप लिमेटेट से हैं फर्स्ट ओनर यह गाड़ी नमबर है अन कैश में लिया गया है आप बताएए ओन कैश में एक दस से बारा पंदरा लाग की गाड़ी कोई किसी को क्यों उसके रिष्टेदारी नहीं है। उसका कोई उसके साथ संबंद्द अगर वो इतना ही इमानदार है, तो ऐसे क्रिमिनल के साथ में उसका क्या संबंद है। ऐसे गिफ्ट क्यों दे देगा वालिशन के नाम पे आप आये में वसी फ्लैट को वालिशन नंबर वन सबसे पहले उसमें अगर कोई फायर का प्रॉबलम हो गया या किसी भी तरीके से प्रॉबलम हो गया तो वहां से बंदा बचके नहीं निकलेगा क्योंकि मैं खुद उसी बिल्डिंग में रहती है ना उसमें फायर का कोई इंतिजाम किया गया है सेफ्टी के कुछ भी चीज़ेशन सेफ्टी नहीं है पीछे से हमारा कोई विंडो या डोर नहीं है कि अगर कलको कुछ हो गया तो पीछे से निकल जाए तीसरी बात उसकी बिल्डिंग पर आज तक इतने बड़े रोड पर उसका बिल्डिंग प्लान हुआ या नहीं हुआ वो पता कीजिए 6 माला का बना धिया 5 माला में बना दिया 6 माला में उन्होंने अपना एक बड़ा सा हॉल बनाया वो किससे साब से ऐसे क्रिमिनल्स के साथ में अजीज रह्मान का रिष्टा कैसे है? मुझे ये बात समझा दीजे. सुचने हैं लिबात है मैं कि अगर दिया गया हो या तो उनका कुछ काम किया होगा या उनका कुछ खास रिष्टेदार क्या का संबन्द होगा? देखे रिष्टेदारी का तो मैं नहीं कह सकती बट इसके कुछ ऐसे करमात और कर्म जुड़े हैं जो कि ऐसे क्रिमिनल के साथ इसके रिष्टे हैं और फिर ये अपनी गलतियों को छुपा करके दूसरों की गलतियों पर उंगली उठाता है मैं चाहती हूँ अपने बिल्डिंग के वालेशन के बाद क्यों नहीं कर रहा है आप आयमसी जो पंचायत के तरफ से वो तो पंचायत वले एरिया में आता है दूसरे वले आयमसी टेरलाबाद वले उन पर क्यों नहीं कारवाई की जाती है क्या अजीज रह्मान इतना बड़ा आज के डेट पे मुनिसिपल के अंदर हो गया जो चेयर पर से भी उपर है सारे डिसीजन वही लेगा सारे कांसलर को वो चलाएगा या उनके बीजीपी के कोई ऐसे बड़े अधिकार बड़े नेता है जो उनको इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि वो ऐसे कुश्चिन करें कितने सारे जो होटेल से आप कहना जा रही है कि इतने सारे वॉयलेशन बिल्डिंग्स यहां पर है फिर भी उन्होंने सुधी प्राई शर्माजी को टार्गेट किया है वो उसका परसनल खुंदस है इस तरीके से लोगों का सिंपैती ना गेन करें इस तरीके से चलाकिया ना खेले अपनी गलतियों को बताए मैं कह रही हूं कि ऐसे यह पूरे पेपर में आना चाहिए कि उस अपना परसनल खुंदस निकाल रहे है उसे यहां पे लोगों के जनता का सेवा के लिए यहां बिठाया गया ना कि परसनल इंटरस्ट के लिए करना चाहिए कि जो कायदे से जो काम होता है वो करें जो भी नीटफुल है जो आईलेंड के पीपल के लिए वो करें ना कि अपने परस्नल दुश्मनी निकालें देखे मनेशी आज के देड़ पे लोगों के पास काम नहीं है मेंगाई इतनी बड़ी वी है अंडमान में सबसे ज़्यादा जो है हमारा टूरिजम चलता है आज टूरिजम का हाल बेहाल है लोगों ने गाड़ियां ली है सब आज के देड़ पे वो सारी गाड़ियां बिक्र इनके पास जिने के लिए कुछ रास्ता नहीं है, उनके जिने के लिए रास्ता बनाई है, बहुत मुश्किल सिफ इतने सालों के बाद में काउंसिल बना है, कुछ अच्छे काम कीजिए, ना कि इन सारे चीज़ों पे अपना टाइम वेस्ट कीजिए, लोगों का ध्यान का रहे हैं जिनके पास काम नहीं है आप दूर की बात मत करो आप अपने ही छे नंबर वाट के बच्चों को एक बच्चे को काम पे लगा के बात कीजिए मैं मान लूँगी किसी एक बच्चे को किसी एक को नशा से छुड़वा दीजे मैं मान लूँगी कि अजीज दुलरवा एक अच्छा काउंसलर है, छुडा के दिखाईए, हमारे यहां एक कहवत है, जो जखम देता है, वो दवा नहीं देगा, अब इस बात से आप समझ जेए कि मैं क्या कहना चाहरी हूँ, और इसके आगे के चैप्टर में दुबारा आप से मीलूँगी, तब यह बात करूँगी तो और मैं यह भी आपके चैनल के माधियम से एक बात और कहना चाहरी हूँ, यहां ऐसे बहुत अंडमान के अंदर में कुछ यूट्यूब चैनल सिफ अंडमान के लिए जो काम कर रहे हैं, मैंने यह चीज़ देखा है, कि अगर कोई सच्चा ही बताता है, तो या तो इसको ब्लैक मिल किया जाता है, ऐसे कुछ एक चैनल है, इस पे भी मैं डिसकुशन करूंगी, बिना प्रूफ के मैं कोई बात नहीं करूंगी, नेक्स जब भी हम बात करेंगे, तो हम प्रूफ को ले करके, मुद्दे को ले करके बात करेंगे, क्योंकि ऐसे, अगर सच्चाई दि करूंगी, ना कि उनको बद्नाम कीजिए, ना कि उनको ब्लकमिल कीजिए, ये एक नया अन्डमाद में नया सिलसिला शुरू हो गया ब्लैक मिलिंग का तो इन चीज़ों से मैं चाहता हूं कि बचके रही है, और जो जिस तरीके से blackmail करते हैं, उन सब को मुझे लगता punishment मिलना चाहिए, उनका license cancel होना चाहिए, ऐसे channels के. अधन्धान के लुब्स पिस वेना चाहिए लुब्स निए दो को मिलना चाहिए, झाले कि लुब्स लुब्स तरीके से जा जा मनें वाहिए